विश्वियूद का इधिया सब पर रहे हैं और इसमें हमने पर्थम विश्वियूद को डिसकस किया हुआ अगर आपने पर्थम विश्वियूद का विडियो नहीं देखा है तो मैं डिसक्रिप्शन में उसकलिंग प्रोवाइट कर दोगा आप वहां से देख लेए पहले उसके बाद यह वेडियो देखें तो आपको बेतर नंग से समझ में आएगा तो इसके विडियो पहले होता है second world war Second World War का और पणिनाम की मिश्वियूद क्यूं होता है उसके क्या पणिनाम होई तो पिछले की विडियों है से एक अगस्त से एक अगस्त उतनाट 14 से और यह खतम होता है 11 नमबर 11 नमबर 1918 को जब जर्मनी युद्विराम की संधी पर अस्ताक्षर करता है तो वहा सब्सक्राइब कि अगर किसी देश देश में विवाद हो तो उसे बात चीद के तौर पर सुल्जा लिया जाए ना कि युद किया जाए तो इसमें काम नहीं करता है कि पैरिस में शान्ती संबेलन होता है। ये क्या है पैरिस में शान्ती संबेलन? बहुत्ब शांती बनाया रहते हैं क्लिए एक मीटिंग बुलाएगे उसको संब्मीलन किया गया। लगबख 27 देशों ने भाग लिया। क्यों बुलाए गया गया? कि जो विज़गी रास्त है उनको थोपना था जो हारे हुए रास्ते उनसे पैसे बगरा देने थे जो भी नुपसान हुआ था उसका बोज रहना था किसी के ऊपर इसलिए शांदी संदी को बुलाए गई तो इसमें पांच से इंपॉर्टन संदी है जिसको उनको पढ़ना है तो देखें फिर्ट्स क्या और अमेरिका था और विमारी 27 देश में जुर करकिये थे लेकिन जो निर्णाय भूमी का निगाहन निभा रहा था में रुक्रदार निमार रहा था वही तीन देश निभा रहा था इसी का सब बोया हुए तो तो तीन देश करते हैं यह संदियां होती है दूशों की कुष बात होती है पैसे वैसे का लेंदिन हुआ होगा तो वह होगा यहां पे लेकिन सबसे इंपोर्टेंट इसमें क्या है फ्रेंस वर्साय की संदी जो जर्मनी के साथ होती है यह क्यों इंपोर्टेंट है क्योंकि जहासकारों का मानना है कि वर्साय की संदी में ही दूश्य वि जर्मनी के साथ हुआ था हमने देख लिया तो इसमें कुछ इंपोर्टन सकता ही देशों लिए बरसाइकी संदी में भाग लिया ब्रिटेन, फ्रांस, अमरीका, निर्नायब, भूमिका, निभारत जैसा कि मैंने कहा जी क्योंकि ये विज़ाई रास्ट थे ये पर्थम विश् युद नहीं होता और उसको क्या किया गया उसको आर्थिक तोर पर पंगू मनाने की कोशिश की गई मतलब उसके पास जो धनी परदेश थे उससे जबर्दस्ती चीन लिये गए फ्रांस के छेत्र को फरांस को वापस कर दिया गया और उसके बास जर्मनी की सैनिक सर्थी को पूरे तोर पर जर्मनी को तोड़ दिया गया ताकि जर्मनी आएंदा आने वाले दिनों में कभी इतनी हिमाकत ना कर सके कि वो युद करने को तयार हो जाए इसने जर्मनी को पूरी तरह से तोड़ दिया लिया और जर्मनी को मजबूर होकर क्योंकि जर्मनी पर्थम विश ताक्षर तो कर दिया लेकिन जर्मनी के लोग इस वर्जाय के संदी को एक कलंग की तरह मानते दिया और उनको यह जो मिद्र राज थे ब्रिटेन, फ्रांस और अमरीका के पड़ती बहुत जादा आप्रोश व्यापत हुआ पैदा हुआ और जर्मनी के लोग बहुत जादा न थे लोग धा है ताना शाथ हिट्टन तक रुभण कर भरने के बाद वो तार्शाही की निती अपनाता है और आकर्मन निती अपना कर दूतिय बिशवियोद की शुरूवात करता है तो आएउस अब आगे बढ़ते हैं दूतिय बिशवियोस्यूीध की तरौस की डूतिया विश्वियूद हुआ और क्या-क्या घटित हुई दूतिय विश्वियूद की शुरुबात कर दी तो आए टेटेल में समझते हैं कि दूतिय विश्वियूद का कारण क्या था दूतिय विश्वियूद का कारण क्या था अगर आप पॉइंट वाइस देखें तो पहला पॉइंट है वर्साय की अपमान जनग जैसा कि अभी मैं एक्स्क्रेंड किया वर्साय की संधी वह जर्मनी के लोगों के लिए क्या थी बहुत ही अपमान जनग थी बहुत ज्यादा मातित किया था जर्मनी के लोगों को वर्साय की संधी के दुआरा अ विभी में लिए 104 में देखता है leisure anime फिर में लेके आएए हम वर्साय की संधी की धजिया उड़ा देंगे और हम आगे मतलब वर्साय की संधी को नहीं फॉल्व करें कि आप हमको सत्य में लेके आईए तो लोग ऐसे भी परसाय की संधी से बहुत जाता आप रोशिट थे तो वह क्या रहते हैं हिटर को सत्ता हाथ में है और इंटर नाजिवात की शुरुआद करता है ऐसे ही में मुसलोनी फासिवात की शुरूआख करता है आप ने बर्थम की रिगेंगे ज़ाता है मतलत अबरीका प्रांस की तरफ से रखता है पहले तो ग्री जन्मी पर में पलड जाता है और अमेरिका की साइड या इटली में इटली में क्या होता है फाझी बाइबात की शुवात होती है तणाशाहिट कinh जर्मस के पर दीजके तरय मीडिये तरह आश दीज़ंबम karate है तो तीसरा कानधा सुन्हाइब प्रविक्ति यह कोई दूसरा अलग पॉइंट रही है फिस्ट वर्ड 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 पे जैसे जो कारण था फिस्ट वर्ड वर्ड का अगर आप देखे दुथी विश्वियूत में पी सब वही कारण था यहां पी समराज वादी परवर्डी थी मतलब लोग का ली आठी की स्फवर मस्बूत कर सके तो इस सब्सम्राज का विस्टार दें प्रवर्ड परवर्डीArt जैसे से कुछ हुआ था परतम विश्व युद्वाता सिंगेट वर्वार में ऐसे ही कुछ हुआ था जर्मनी जैसे वो बढ़ता है तो जर्मनी दूरी रास्ट जर्मनी टिली और जबान के साथ क्या करता है कॉपमाइंड हो लाता है हमिल जाता है और एक ग्रूप बना देता है कि अगर मेरे उपर हम परतम विश्व युद्व में अगर आप तत्कालिक करने की बात करें तो तत्कालिक करना कुछ ऐसा हुआ था कि आपडिर 1949 में हिट्लर ने पॉलाइंड पर क्या किया था दोजी पंदरगा पॉलिश गलियारी वापस करने की मांग की ती जैसा कि आपने देखा परतम विश इस गलियारा पॉलैट को दे जाता है तो जैसे ही जर्मनी अपने पहरे भड़ा होता है हिंट्टर की आकर्बंकारे के बाद तो क्या रगता है कि ने अपने ऊकरमान में आप करेंगे सबस्क्राइब करengoistes तो सटाइब कर्ने के पहला को यह पर अब कि अपक मिधी लगां लू और फ्रांस ने जर्मनी के विरूद यूद की गोशना कर देती तो और फिर एक बार विश्व यूद के खड़ा हो जाता है और दूद्य विश्व यूद की यहां से शुरुवात बिजाती है कुछी दूद्य विश्व यूद की कारत है कि यूद मे क्या ब options मन सकती हो जो competitive in schle아 और यूद का अंत कैसे हुआ और यूद के अंत के बाद उपनाथ क्या होता है तो अब धर चलते हैं जर्मनी के और description समञेञे आफ यह दो दिन के ऊपर हमला कर दिया DR sz इसके अबच में जर्मनी रुका नहीं उसने अपने सम्गराज्च के विस्तार के लिए घीरेठ चीरे करके बहुत सारे अध्यों पर उन्णा कर Lum African कि देनमार्क पर हमला लिया और उसको अपने अधिकार में ले लिया नौ में 1940 को जून 1940 तो को ब्रेंजियम और अपने अधिकार में ले लिया मतलब जर्मनी जो है उसको अधिकार में ले लेता है और इधर संबराज विस्तार की उद्दे से जापान भी चुप नहीं बैठता है चुप नहीं बैठते हैं कि उपरांग साफ दिसंबर उनिस्ट्र का तालिस गुरू पर्ड हर्बर जो कि अमेरिंग नौसेमिक अंड़ा होता है उस पर जापान हमला कर देता है इसके हमला करने से जपान के अमेरिका भी अभी श़ुद में शामिल होजाता है और अमरीका जबान पे युद्ध शुरू हो जाता है इसकी उपरांग भलाया बढ़र्ब माइंड ब्रोडेशिया सिंकापूर्ट थालाइट जैसे आने देशों पर भी क्या करता है आतर्मन करता है और सबको अपने अधिकार में ले लेता है तो इस तरह से हमने देखा फ्रेंट्स के एक तरफ जो कि विस्तर रास्ट है इंगलैंड, फ्रांस, उखेसर, अमरीका, चीन और भी कई देश एक तरफ एक गुरूप में रहते हैं और दूसरे गुरूप में जर्मन ने इटली जवान जिने धोरी रास्ट में कहा जाता है वो अकुरुप में रहते हैं और इन सब के पीच में क्या होता है दूतिए प Requyat का क्या डैपिटैन है उसका स्क्री छोट dedicते सकते है तो इस तरह से आपने देखा friends कि किस तरह से कौण-कॉर रास्ट किसकी साथ ग्रूम में रहता है, किसकी साथ दोसमन के रहता है और किसके साथ यूद करता है? आज इसकर क्या प्रिणाम होता है और यूद का अंध क्या होता है? उधर चलते हैं जैसे अमेरिका शामिल होता है युद्वे और हमने देखा था कि पर्थम विश्वी युद्वे अमेरिका के शामिल होने से इस्किती बदल गए थी उसी तरह से पूरी तरह फिर से दूतिय विश्वी युद्वे भी अमेरिका के संभलित होने से इस्किती पूरी तरह फिर से बदल के जैसे अमरीका शामिल होता है तो धूरी राष्ट की शक्तियां क्या होने लगती हैं कमजोर पढ़ने लगती हैं और आज़ता फाइनली 1924 में इटली क्या कर देता है आत्म समरपन कर देता है और साथ में 1925 को साथ में प्रूस की सेना के आगे विक्टर को क्या मिनना पड़ता है विट्टर को भी आत्म समरपन करता है तो इसको बहुत जादा आगहार पहुचता है और फाइनली हिट्टर साथ में 1925 को क्या कर देता है आत्म समरपन कर देता है उसके बाद अब बारीची जापान की और अब देका ने क्या किया च्छे अगस्त और नो अगस्त को अमेरिका ने जापान के दो शहर विरोशीमा और नाकसाकी पर परमानों बंग गिराया और उ समाप्त हो जाता है यूद समाप्त हो जाता है अब इसके आगे देखते हैं यूद के क्या परिनाम होए और इसके क्या कॉंक्रूजन ही कमता है तो आईए देखते हैं दूथी विश्पी यूद के क्या परिनाम देखें तो दूथी विश्पी यूद के परिनाम को जिस पर करकार है कि जन धन की भीषन सनहार हुआ मतलब लोगों की हत्या हुई लागों लोग मारे गए लाकों करोलों रुपए बरबाद हुई इसमें दूसरा पॉइंट देगे कि अपनिवेशिक यूग का क्या होता है अंध हो जाता है जो अपनिवेशिक शाशन था समराज रिस्ता इसमें पर जाते हैं कि अपनिवेशिक साशन का अंध हो जाता है इंगलैंट के जितने भी उपनिवेश थे उन सब को क्या कर दिया जाता है सवत रख जिसके उपरां आप जानते हैं है तो झाली से और दूखी विश्क यूद से दो महादर्कून शक्तिशादी देश उबर कर सामने आते हैं एक सोवियत संग जिसे रूप कहते हैं रूस कहते हैं अदूसरा अमेरिका अमेरिका और यहां पे और बहुत बड़ा सब्सक्राइब करता है और इस तरह से आगे देखने को मिलेगा आपको की पूरा विश्व जो है दो खेमें में बढ़ जाता है दोनों एक कि दूसरे के सपोर्ट में जितने भी रास होते हैं कोई इसके पक्ष में चला जातए को इसके पक्ष में चला जाता है जो कहा जा सकता है कि दूद्ये दूद्येगर दुनिया का दो अलब गार एक मैं की शक्ति में बिर्दी होती है जाजा कि हमने देखा वो पाउरफुल रास्ट मन का रुबर कर सामते आते हैं विश्वी यूद नो खेमे में विभाजान हो जाना और आफ्री पॉइंट सेयुत राष्ट की स्थापना जो रास्तसंग के स्थापना वो परथम विश्वी का डिएव अब को लाइव इन प्रम evol Padan आखे अगे नेख्र बिधु को पसंद आए ता पुर्ट-श्यार कर टेझेगा और आप QA